चलि इस वक्त की एक बड़ी ख़बर आपको उता दें दिल्ली की सियासत से जुड़ी इस वक्त की बड़ी अपडेट आतिशी ने नई सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया है इस वक्त की बड़ी और हम जानकारी आपको दे रहे हैं अपसे थोड़ी देर पहरे अर्विंद केजरिवाल ने दिल्ली के मुख्यमंत्री पत से स्तीफा दे दिया है और इसी के बाद अब नई सरकार के गठन का दावा पेश किया गया है सुनिए जरा क्या कुछ कहा आतिशी ने केंदर सरकार ने एक के बाद एक करके अपनी सारी एजनसीज को उनके पीछे छोड़ा उनको एक जोटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा सुप्रीम कोट ने नासिर वर्विंद के जरिवाल जी को बरी किया बलकि बहुत तीकी टिपणी करी केंदर सरकार की एजनसीज पर केंदर सरकार की एजनसीज पिंज्रे में बंद एक तोटे की तरह हैं और अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी गलत थी एक दुरभावना के तहट की गई को अगर कोई भी और नेता होता कोई भी और मुख्यमंत्री होता तो वो तुरंत जाके मुख्यमंत्री की कुरसी पर बैठाए लेकिन अरविंद केजरिवाल जी ने जो फैसला लिया शायद ही इस देश के इतिहास में मैं कहूंगी इस दुनिया के लोगतांत्री के इतिहास में किसी नेता ने लिया होगा उन्होंने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है मुझे दिल्ली की जनता का फैसला चाहिए मैं दिल्ली की जनता की अदालत में जाऊंगा और अगर दिल्ली की जंता कहेगी कि अर्विंद केजरीवाल इमानदार है तो मैं तभी मुख्यमंत्री की कुरसी पे बेट होगा और आज इसी तहट अर्विंद केजरीवाल जी ने अपना इस्तीफा दिया है ये आम आदनी पार्टी के लिए हमारे पूरे विधायक दल के लिए दिल्ली के लोगों के लिए एक दुख का शन है पूरी दिल्ली में लोग अर्विंद केजरीवाल जी के इस्तीफे से दुखी है लेकिन साथ ही दिल्ली के लोग इस बात का प्रण ले रही है कि आने वाले चुनाव में वो अर्विंद केजरी वाल जी को फिर से मुख्य मंत्री बनाना चाहते हैं तो आप सुन रहे थे आतिशी को हमारे सहियों की मोहित बक्षी हमारे साथ जुड़ रहे हैं काता रामाद्मी पार्टी से जुड़ी हर एक अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं मोहित हर किसी के जहन में यही सवाल कि आतिशी शपत कब लेंगी आप देखें क्योंकि आप दावा पेश कर दिया गया है और डियू प्रोसेस होता है अनुराग आप समझते हैं उसके तहए में यह इस्तिफा जाना है सुईकार होगा सारी प्राकारवाई जो है राश्पती तक जाती है और फिर उसके बाद जो है उपराजेपाल दफ्तर पर निर्भर करेगा कि कब नए मुख्यमंत्री के तोर पर आतिशी शपत लेंगी क्योंकि नमबर्स में कोई दिकत नहीं है नमबर्स पूरे आवानी पार्टी के पास है किसी तरीका का विद्रों नहीं है विरोध नहीं है तो एसे में जब समर्थन पतर मिल गया है तो कब उपराजेपाल दफ्तर कब और कहां? ये दो सवाल है, निर्धारित करता है कि ये शपत हो अधिके मोहित बेहत मैटपूर्ण होगा वो समय जब आतिशी मुख्यमंत्री के तौर पर शपत लेंगी और अभी क्या चैलेंजिस आगे दिखाई देते हैं आतिशी के क्योंकि फिलाल तो ये पूरा प्रोसेस आगे बढ़ रहा है लेकिन आतिशी जब मुख्यमंत्री पत की शपत ले लिंगे उसके बाद क्या चैलेंजिस होंगे आत देखें बहुत जादा तस्वीर बदलती हुई नजर नहीं आएगी आपको इससे पहले जिस तरीके से लजी वर्सिस दिल्ली सरकार रहा वो एक बड़ी चुनोती है उसके बाद अपनी नई कैबिनेट के साथ काम करने के लिए लेकर और तमाम विभागों को लेकर सारी चीजे क्योंकि दुबारा से की जाएंगी तो वो एक करना बड़ा चुनोती होगी उसके अलावा जो है सबसे महत्पूर्ण ये है कि एक हजार रुपए देने का वादा अर्विंद केजरिवाल के मुख्यमंत्री रहते हुए किया गया था वो वादा निभाना जरूरी होगा आमानी पार्टी के लिए क्योंकि विधान सवा से उसका बजट पास हो गया है और योजना लागू कराने की चुनोती जो है वो आतिशी के सामने है क्योंकि एक बड़ी योजना वो मानी जा रही है अब मोहित वक्त बहुत जादा नहीं होगा आतिशी के पास मुक्हमंत्री के तौर पर बहुत जल्द विधान सवा के चुनाव होने है आपको लगता है कि आतिशी की जगा अर्विंद केजरिवाल ही विदानसवा कैंपेन का बड़ा चहरा, सबसे बड़ा चहरा रहेंगे इस एजेंडे के साथ की देखे किस तरीके से अर्विंद केजरिवाल को परिशान किया गया क्या यही आमाद में पार्टी की रणनीती रहेगी अगले विदानसवा चुनाब में बिल्कुल अनुराग जिस तरीके से जो आपने पड़ा है जो रीड किया है वो बिल्कुल ठीक है इसी तरीके की स्तिती है अर्विंद केजरिवाल बड़ा चेहरा ना सिर्फ दिल्ली के चुनाओ में उससे पहले हर्याना चुनाओ में हर्याना चुनाव में भी ये जरूर होता कि अर्विन केजरिवाल जो की अभी जमानत पर बाहर है और दिली के मुखे मंतरी पाद की कुर्सी नहीं छोड़ रहे इसलिए उन्होंने कुर्सी भी छोड़ दी जंता के बीच जाने का फैसला भी किया है हर्याना चुनाव पर इसका असर पड़ेगा दिली चुनाव में लीड केमपेन ही यही होगा कि अगर आपको लगता है कि मैंने ब्रस्टाचार किया है तो वोट मत देना अगर आपको लगता है मैंने ब्रस्टाचार नहीं किया तो मुझे वोट देना यही लीड कैम्पेन होने जा रहा है यह आज तै हो गया है बहुत एक और सवाल इसी से जुड़ा क्या इंडिया गटबंदन का हिस्सा कॉंग्रेस पार्टी जो आमादमी पार्टी के साथ है आपको लगता है कि जो आपसी असमंजस की स्थिति है वो अब कम होगी क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी की दिल्ली इकाई लगातार अर्विन केज़िवाल के सरकारी आवास पर सवाल खड़ा करती रही थी अब केज़िवाल जब पद से स्तीफा दे चुके हैं तो ना आवास रहेगा ना कोई जिम्मेदारी कहीं जो कम्निकेशन गैप है दूरियां है वो कम हो पाएंगी क्या कॉंग्रेस के साथ देखें राष्टे स्तर पर तो इंडिया अलाइंस का हिस्सा रहेगी लेकिन दिल्ली के स्तर पर इंडिया अलाइंस का हिस्सा या फिर गटबंदन की जो बात है वो अभी दूर की कोड़ी नजर आती है क्योंकि हर्याना में अगर space देती MJP जो आमादमी पार्टी है को space देती Congress तो उस कमोबेश समझ आता तो तब बात बंती हुई दिल्ली में भी दिखती है लेकिन अरॉआग मैं आपको बता दूँ कि अभी दूर की कोड़ी ही है दिल्ली में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का गटबंदन जे रहेगी इस बड़ी खबर पर नजर मोहित आप भी नजर बना के रखें आगे भी अपडेट आप से लेंगे कि जब तक दिल्ली की जंता गुबारा अपना समर्थन दे करके हमें नहीं जिताती है तब तक हम दिल्ली के मुख्यमंत्री के कुरसी पर नहीं बैठेंगे उसी एलान के तहट आज मुख्यमंत्री जी ने उपराजपाल महोदे को अपना इस्तीफा सौपाए साथी साथ दिल्ली के अंदर आगे सरकार को संचालित करने के लिए सुबह आमादमी पार्टी के विधायक मंदल दल की बैठक हुई थी बैठक में सर्वसम्मती से आतिसी जी को अपना विधान मंदल दल का नेता चुना गया था हमने आम आदमी पार्टी के विधान मंदल दल का जो फैसला है पार्टी की तरफ से उपराजपाल जी को सुचित किया है और साथ ही साथ हमारे विधायक दल की नेता आतिसी जी की तरफ से जल से जल सरकार बनाने के लिए दावेदारी प्रस्तूत की गई है हमने उपराजपाल महोदे से निवेदन किया है कि जल्द से जल्द सपत की तारीख सुनिश्चित की जाए जिससे कि दिल्ली के अंदर दिल्ली के दो करोन लोगों के लिए जो काम है उस काम को आगे बढ़ाया जा सके जेल से आने के बार दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल जी ने ये एलान किया था कि जब तक दिल्ली की जंता दुबारा अपना समर्थन दे करके हमें नहीं जिताती है तब तक हम दिल्ली के मुख्यमंतरी के कुरसी पर नहीं बैठेंगे उसी एलान के तहट आज मुख्यमंत्री जी ने उपराजपाल महोदे को अपना इस्तिफास हो पाए साथी साथ दिल्ली के अंदर आगे सरकार को संचालित करने के लिए सुबा आम आदमी पार्टी के विधायक मंदल दल की बैठक हुई थी बैठक में सर्वसम्मती से आतिसी जी को अपना विधायक मंदल दल का नेता चुना गया था हमने आम आदमी पार्टी के विधायक मंदल दल का जो फैसला है पार्टी की तरफ से उपराजपाल जी को सुचित किया है और साथ ही साथ हमारे विधायक दल की नेता आतिसीजी की तरफ से जल से जल सरकार बनाने के लिए दावेदारी प्रस्तूत की गई है हमने उपराजपाल महोदे से निवेदन किया है कि जल से जल सपत की तारीख सुनिश्चित की जाए जिससे के दिल्ली के अंदर दिल्ली के दो करोन लोगों के लिए जो काम है उस काम को आगे बढ़ाया जा सके नीजनेशन अब वाटसेप पर खबरों के ताजा अपडेट के लिए नीजनेशन के इस QR कोड को स्कैन करें